हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? मुझे उम्मीद है आप सब लोग अपने जीवन में काफी कुछ अच्छा कर रहे होंगे और आगे बढ़ रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, रिसेंटली आप लोगों ने देखा ही होगा कि आरटीएक्स 40 सीरीज जो ग्राफिक कार्ड है एनवीडिया की तरफ से, उनके साथ में जो भी गेमिंग लैपटॉप आ रहे हैं उनकी प्राइसिंग बिल्कुल डाइजेस्टेबल नहीं है, काफी ज्यादा हायर साइड पे। देखिए, एक ऐसा होता है कि सौ रुपए की चीज मैं आप लोगों को ज्यादा से ज्यादा अस्सी रुपए की, पचासी रुपए तक की दे सकता हूं, लेकिन मैं सौ रुपए की चीज आप लोगों को पचास साठ रुपए में नहीं दे सकता हूं, ठीक है। इतना ज्यादा मार्जिन किसी के पास भी नहीं रहता है। The same thing is with the companies. यहाँ पे इन लोगों ने प्राइसिंग इतनी ज्यादा कर दी है कि अगर दोस्तों वो कम भी करते हैं ten twenty percent, still it will be out of reach for most of the people. तो ऐसे हालात में सबसे वाइज डिसीजन या फिर इंटेलिजेंट डिसीजन यही होता है दोस्तों कि हम लोग आरटीएक्स 30 सीरीज वाले ग्राफिक कार्ड जो आते हैं वो गेमिंग लैपटॉप के ऊपर फोकस करें। लेकिन वंस अगेन आरटीएक्स 40 सीरीज को बेचना है तो कंपनीज क्या कर रही हैं, धीरे-धीरे जो आरटीएक्स 30 सीरीज हैं उनके लैपटॉप को जो है वो लोग फेस आउट यहाँ पे कर रही है, ठीक है। नाउ देखो, तो इस केस में यहाँ पे डिफिकल्ट ये हो जाता है कि कौन से अच्छे आरटीएक्स 30 सीरीज वाले गेमिंग लैपटॉप है जो कि आप लोगों को वैल्यू फॉर मनी यहाँ पे प्रोवाइड कर सके। और ये चीज और ज्यादा डिफिकल्ट हो जाती है जब आप लोग पावरफुल बजट गेमिंग लैपटॉप देखते हैं जो कि आपके पॉकेट पे उतना ज्यादा हैवी ना पड़े, तो वो चीज ढूंढना काफी ज्यादा मुश्किल हो जाती है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं एक ऐसा दोस्तों आप लोगों के सामने लैपटॉप लेकर आया हूं जो कि आप लोगों की पावरफुल हंग्री नीड्स को बिल्कुल यहाँ पे सेटिस्फाई कर देगा। सो, यहाँ पे ये लैपटॉप दोस्तों निकल कर आता है एसर की तरफ से, Acer Nitro 5, obviously it's a Nitro series, budget segment में वही मिलता है। तो यहाँ पे आप लोगों को ट्वेल्थ जनरेशन का एच सीरीज का 45 वॉट वाला प्रोसेसर देखने को मिलता है, it's an I seven processor. साथ में दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे मिलती है RTX 3070 Ti graphic card 165 hertz वाली क्वाड एचडी स्क्रीन, जिसकी आप एनीवे फ्रेंड्स, अगर आपको मेरे इस वीडियो से थोड़ी बहुत भी वैल्यू मिली होगी then do consider liking this video, subscribing to my channel.
लोगों को एंड शेयरिंग।
100% sRGB देखने को मिल जाएगी, 300 निट्स की पैनल ब्राइटनेस देखने को मिल जाएगी। सो गेमिंग के हिसाब से दोस्तों जो डिस्प्ले इन लोगों ने डाली है ना वो कमाल की है, with a I will say more than acceptable colour reproduction, ठीक है। फिर यहाँ पे आप लोगों को एक ऐसी चीज मिलती है जहां पे बहुत सारी कंपनीज कॉस्ट कटिंग करती है, दैट इज दी एसएसडी। तो फुल फैट 1 टेराबाइट की आप लोगों को एसएसडी एनवीएमई वाली देखने को मिलती है, तो कोई अपग्रेड करने की आगे जरूरत नहीं है। Now let me tell you friends कि आरटीएक्स 3070 Ti जो है, ठीक है, because it's a TI RTX graphic card, तो यहाँ पे जो टीजीपी वैल्यू है वो हायर साइड पे आपको देखने को मिलती है। तो ऐसा नहीं है दोस्तों कि प्राइसिंग कम रखने के लिए जो है यहाँ पे इन लोगों ने ग्राफिक कार्ड की टीजीपी वैल्यू घटा दी है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं शिपिंग स्टार्ट्स फ्रॉम 2 जून यहाँ पे लिखा हुआ है, और प्राइसिंग जो है आप लोगों को यहाँ पे एक लाख नौ हजार नौ सौ नब्बे यानी एक लाख दस हजार रुपए देखने को यहाँ पर मिल जाती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे अगर आप थोड़ा बहुत भी कुछ क्रेडिट डेबिट कार्ड का ऑफर यहाँ पे यूज करेंगे, ठीक है, तो कुछ ना कुछ आप लोगों को कैशबैक पॉइंट मिल जाएंगे, और क्या पता थोड़े बहुत जो है आप लोगों को ऑफर भी यहाँ पे देखने को मिल जाए जब आप इसको परचेस पे डालें।
तो बेसिकली मेरा ये बोलना है कि ये लैपटॉप को अगर आप ढाई से दो हजार रुपए कम में भी खरीद पाते हो, that mean somewhere around एक लाख आठ हजार भी खरीद पाते हो, so I think it's a very absolute value for money considering the horrible situation of the RTX 40 series of laptop. देखो, मेरा ऐसा मानना है कि अभी भी RTX 30 series, 3060, 3070, 3070 Ti ये जो ग्राफिक कार्ड है ना, अभी भी अच्छा खासा दम रखते हैं when it comes to the powerful gaming, ठीक है। तो RTX 40 series obviously उनके एक अलग एडवांटेजेस हैं friends, they have different level of processing power, GPU power, लेकिन फिर भी यहाँ पे for the most of the people RTX 3070 Ti जो ग्राफिक कार्ड है वो आपकी बहुत सारी नीड यहाँ पे जो है बिल्कुल फुलफिल कर देगा। तो टारगेटेड कंज्यूमर क्या हो सकता है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो कि सीरियस लेना चाहते हैं गेमिंग को लेके, या फिर उनके पास पहले से कोई बजट लैपटॉप है वो अपग्रेड करना चाहते हैं, तो वो लोग इसको जो है आराम से यहाँ पे खरीद सकते हैं। कॉलेज गोइंग स्टूडेंट यहाँ पे जो है बिल्कुल इस चीज को खरीद सकते हैं। Now most of the people, उन लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि भाई एसर के लैपटॉप जो है कैसे निकलते हैं in terms of durability in long terms, ठीक है। तो फ्रेंड्स मैं अपने पहले भी वीडियोस में रिपीट कर चुका हूं, लैपटॉप्स के आप अगर वहां पे जाएंगे जहां पे कस्टमर केयर जहां पे सुधारते हैं, तो I was in actually in Indore, ठीक है, मुझे उसका बहुत अच्छा से पता हुआ है। तो वहां पे स्टेशन के पास में एक मॉल टाइप का ऐसा कुछ है, तो वहां पे सारे कंपनीज के जो हैं, ठीक है, डेल ले लो, यहाँ पे एसर ले लो, आपका एचपी ले लो, लेनोवो ले लो, इन सब के जो है दोस्तों वहां पे सर्विस सेंटर है। एंड गेस what, सब में भीड़ है। सो ओवरऑल कुल बोलने का मेरा ये मतलब है कि ऐसा नहीं है कि सामने वाला जो है वो चोर नहीं है, यहाँ पे सब चोर हैं, फर्क सिर्फ इतना है कि कौन यहाँ पे पकड़ा गया। उम्मीद है दोस्तों मेरे इस वीडियो से आप लोगों को काफी ज्यादा वैल्यू मिली होगी। देखिए मैं यहाँ पे और ज्यादा स्पेसिफिकेशन के अंदर में नहीं घुस रहा हूं, because इस वीडियो से मैं उन ऑडियंस को टारगेट करने की कोशिश कर रहा हूं जो कि एक्चुअल में इस चीज को लेना चाहते हैं, और जो एक्चुअल में इस चीज को लेना चाहते हैं वो लोग समझ पा रहे होंगे कि भाई ये जो कॉन्फ़िगरेशन है जिस प्राइस पॉइंट पे उनको देखने को मिल रही है वो काफी ज्यादा स्वीट है, ठीक है। एक लाख दस हजार आप लोगों को भले ही बहुत ज्यादा लग रहे हों, but considering the current pricing of the laptops in the higher segment, ये प्राइसिंग कहीं ना कहीं फिर भी डाइजेस्टेबल यहाँ पे मुझे नजर आती है। आपका क्या मानना है फ्रेंड्स, मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताइए।